वाहन चालक नहीं लगा रहे हैं हेलमेट सिल्वेल्ड पंधरा दिन में भरा 41 लाग का जुर्माना वहिजन्पाद रामपुरे पुलिस की सक्ति के बाद भी वाहन चालक यातायात के नियमों की धज्ज्या उड़ा रहे हैं अपनी लापरवाहि से पुलिस का खजाना भर रहे कावी संक्या में लोग ना तो हेलमेट लगा रहे हैं और ना ही कार में सिल्ट बेल्ट बानकर सफर कर रहे हैं हाला कि इसका खामियाजा उन्हें भरना पड़ रहा है पुलिस भी जुर्माना वसूल ने में पीछे नहीं ही एक नमबर से पंधर नमबर तक 10,000 वाहनों को चलानकर 41 लाग का जुर्माना वसूल किया गया वही सरकार और शासन लियादयात के नियमों को पालन कराने को गंबीरे इसके लिए सक्ती भी कर दी गई है कुछ महां पहले चलान जुर्मानी की राशी को दुगना कर दिया गया था पुलिस इसका सक्ति से पालन करा रही है शहर और दिले भर में लगातार वाहनों की चेकिंग की जा रही है इससे जहां पुलिस को जुर्माना राशी वसूल करने में खजाना भरने में मदद मिल रही है वहीं अपरादिक प सब्सक्राइब तो तो तोड़ने में लगें यहां तक कि कार सवार भी कमी स्रिल बेल्ड बांद का सफर कर रहें वहांचालकों की यही लापरवाही पुलिस विभाग का ख़साना भर का सब्ब बन रही है पुलिस विभाग के आपड़े बताते हैं कि नवंबर महा को यादाय पुलिस अधिशक के निर्देशन में एंटी रोमियो स्क्वाइट द्वारा जनपत के नगरवा देहाद छेतर में जाकर महिलाओं एवाम बालिकाओं को किया जा रहा है जागरुक मही जनपत रामपुर में पुलिस अधिशक शगुन गौतम के निकट परियावेक्षण में अपर पुलिस अधिशक नोड़ाल अधिकारी रणकुमार सिंकी नेतरतों में एंटी रोमियो स्क्वाइट प्रभारी सूशरी कंचन टोलिया में टीम तथा थानों पर गठित एंटी रोमियो टीम द्वारा जनपत के नगरवा देहाद छेतरों में जाकर महिलाओं एवाम वालिकाओं को उनकी सुरक्षा अधिकारों कानून के बारे में जानकारी देते हुए वोमेन पावर लाइन 1090 महिला हेल्प डेक्स घरेलू हिंसा हेल्प लाइन नंबर 181 पुलिस अपतकालीन परबंदन प्रणारी परियोजना यूपी 112 के बारे में भी जानकारी दी जा र रहे हैं एम एल सी चुनाओ को लेकर तैयारियां तेज महिजन पद रामपूर में एक दिसंबर को होने वाली विदान परिशत की बरेली मुरदवाद इसना तक निर्वाचन छेतिर के चुनाओ के लिए पिरशासन ने तैयारियां तेज कर दी हैं वही पिरशासन की ओर से 15 पृतियाशी चुनाओ मैदान में हैं पृतियाशियों के नमंकन की परिकिरिया पूरी हो जाने के बाद चुनाओ पिरचार शुरू कर दिया गया है दुसरी और पिरशासन ने भी अपने इस्तर से तैयारियां शुरू कर दिये एक दिसंबर को होने वाले मतदान के लिए और से मतदान इस्थलों का निर्धारां कर दिया गया है रामपूर में राच्किय हामित इंटर कॉलिज नगरपाली का परिशत समेत पांच मतदान केंद्रों पर वोटिंग होगी रामपूर के जिला निर्वाचन अधिकारी अनंजनी कुमार सिंग ने मतदान को शांती अधिकारी नगरपाली का अधिकारी एवं जलनिगम के अधिकारियों को ग्यापन दिया था वहीं फिर से उनने अपर जिला अधिकारी जेपी गुपता एवं अधिशासी अधिकारी नगरपाली का एवं जलनिगम के अधिकारियों से मुलकात की अफसरों को अपने साथ ले जाकर मौके का मुआयना कराया वहीं खुदी हुई सड़क पर जलभराओ के करान शतिग्रस्त मकान एवं शतिग्रस्त हुई गलियों को दिखाने के बाद अतिशीक सिवर लाइन बनवाकर सड़क करने की मौके पर मौके पर अपर जिला अधिकारी जेपी गुपता ने जलनिगम और अधिशासी अधिकार नगरपालिका को 20 दिन के अंदर सिवर लाइन और सड़क बनाने के निर्देश दिए अपर जिलाधिकारी ने सफाविवस्ता दुरुस्तना होने पर नराजगी जताई सड़क बनने का आशवासन मिलने के बाद लोगों संतोश व्यक्त किया ट्रेन का फरजी टिकेट बनात एक लिए टिक्तों को लेकर नगर की जा रही है कई कंप्यूटर सेंट्रों पर टिकेटों को लेकर घपला चल रहा है टिकेट को रेलवे की आईडी पर बनाना चाहिए लेकिन ऐसा नकर अपनी पर्सनल आईडी पर बनाया जा रहा है जिस रेलवे को नुक्सान हो रहा है और पीएफ ने भी इस संबंद में अपनी कारेवाही तेज कर दी है ऐसे कंप्यूटर सेंट्रों का पता लगा कर छापामार कारेवाही की जा रही है शहर के मुहला जेन इंटर कॉलिज के प जब्त कर लिया गया है आर पीएफ में आरोपी आशुतो शुकला पुत्र रवी शंकर शुकला को गिरफतार कर लिया है उसके खिलाफ रिपोर्ट दर्च कर ली गई है उससे मुरदवाद में रेलवे की अदालत में पेश किया गया है